All right, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम बात करेंगे सैमसंग की तरफ से इंडिया में लॉन्च होने वाले एक और नए 5G smartphone के बारे में, जो कि है Samsung galaxy m23। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung galaxy m23 की एक एक डिटेल के बारे में। ये mobile इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.6 इंचेस की एक बड़ी टीएफटी display आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 400 पीपीआई होगी। अगर बात करें इस mobile के screen protection की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास screen protection आपको देखने को नहीं मिलेगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile के display एवरेज ही आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के वेट की, तो यह mobile काफी लाइट वेट भी होगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के operating system, chipset और जीपीयू के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 12 operating system आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 750G होगा, जिससे कि आपको थोड़े हीटिंग इशू देखने को मिल सकते हैं। अगर बात करें इस mobile के जीपीयू की, तो इस mobile में एड्रीनो 619 जीपीयू आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको गेमिंग ग्राफिक्स में कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का प्लेटफॉर्म एवरेज ही आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें 58 और 2 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में एचडीआर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से 4K और 1080p में अच्छी क्वालिटी की फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का कैमरा सेगमेंट आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। आप चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 जीबी होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो यह mobile बस आपको 4 जीबी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में ए डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और 3.5 एम एम जैक भी इस mobile में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा और इसी के साथ आपको इस mobile में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर और गायरोस्कोप जैसे सारे सेंसर देखने को मिल जाएंगे। आप बात करते हैं इस mobile की बैटरी के बारे में, जिसमें 5000 एम एच की एक बड़ी एल I P O battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस mobile में 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर इस mobile में नहीं होगा। अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लैक और ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस 21,999 होगा। अगर बात करें इस mobile के रिलीज डेट की, तो ये mobile 3 जुलाई को रिलीज हो जाएगा।
ओवरऑल देखा जाए तो सैमसंग की तरफ से एवरेज ही फीचर आपको इस mobile में देखने को मिलेंगे। अगर मैं रिकमेंड करूं तो आपको ये mobile बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वीवो और शाओमी की तरफ से इस प्राइस पॉइंट पे काफ़ी अच्छे फीचर वाले mobile आपको देखने को मिल जाएंगे। अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile की रेटिंग की, तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी सिक्स आउट ऑफ टेन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।